तो दोस्त आज कि स्वीडियो में हम बात करेंगे क्या आपका जो बैग्राण वालिलिकाइन होता उसके प्रिवियस कंपणी जो आपके क्या वो किसी बी तरीक Rog कि सब्सक्राइट के लिए होता है किसी भी एक मर्टी नेशनल कंपनी के लिए और वो सारे के सारे डॉकुमेंट्स आपके अटाइश होते हैं यहां पर पर्टिकुलर पार्ट आता है आपकी सैलरी का तो ऐसा कुछ भी नहीं है अगर कंपनी इन केस बाइग्राउंड वेलिफिकेशन की जो कंपनी होती है अगर वो डिमांड भी करती है आपके प्रियूस और इसन किसी भी तरीके का साली इस्ट्रूर्ट या साली डेटा सेयर करने के लिए तो वह कंपनी डारिक्टली मना कर देती है कि नहीं यह मेरा इंटर्नल मैटर है य five जाता है जो की डिफरेंट इपरेंट काद एंट होती है अगर मu आपका और सेडर कर दी जाता है तो आपकी युक्छी के लिए क्योंकि वह इंटर्ण बाइंटर्नल सब्सक्राइब होता है कर लेंगे तो वहां से हो जाएगा and second case में क्या होता है कि BGV में कई बार ऐसा भी हुआ है कि अगर कोई employee है और उसके बाद कोई एक MNC company है वो अगर background verification कर देए multinational company के तो क्या करते हैं कि employer से ना पूछ के वो employee से यह बोलते हैं कि आप मुझे अपना bank statement और उसमें particular number होता है वहां से find out हो जाता है and second कई बार के case में यह भी सामने आया है कि आपके bank statement में login करा लेते हैं आपकी screen को remote पे लेके कि आप मुझे salary दिखाओ bank statement वगरा दिखाओ अपनी net banking में login करके या application person के case में but after all private sector है तो इस तरीके का salary अगर कम ज्यादा कुछ भी कर रहे हो तो मैंक से ओर थोड़ा बहुत वहां पर रिस्क होगा तो यह मैं तो यह चीज रिकमंड नहीं करूंगा कि कि सब्सक्राइब करें तो यह सारी चीजे ना करें बड़ेंस कंपनी होगी तो आपका डेटा हो सकता है आपका डेटा से हो सकता है बाकी सावा भी अगर आपका किसी भी तरीके आपकर और यह तो इसके नहीं पर मेरा नमर आ रहा हुगा यह वहां पर मुझे वच्छाप पर यह बाटक्ट कर सकते हो वहां पर चार्जिबल कॉल होती है और इसके लावा अगर आपको कुछी कॉमेंट यह नीचे मुझे कॉमेंट सेक्क्राइब नावे नाम है मिए मेरे झाल ऑट दो जरान हम आजने हौगिए लिबाट सब्सक्राइब है क्षोरग्स तो été ओडिझ मैं पूटा मैं झाल खूायए ओर जा लिए कर दो दो कना धाल